हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सर्थ आज हम BCG मैट्रिक्स की डिसकुशन को हम आगे बढ़ाएंगे लास्ट लेक्चर में हमने BCG मैट्रिक को स्टार्ट किया था आपके साथ जिसके अंदर introduction और आपके साथ छोटी वाली मैट्रिक्स हमने इसकी समझ ली थी आज हमें इसे proper detail में पढ़ना हैं समझना हैं और साथ में explanations भी हम साथ में करेंगे अभी तक हमारा main topic में extra questions भी BCG मैट्रिक्स के सभी रहते हैं तो one by one करके हम उनको भी करेंगे आपके साथ यहां पर आपकी चार स्टुएशन के अंदर BCG में चार स्टुएशन चैसी कि एक स्टार है एक कैश काउज है, एक कोशन माख है, एक डोक की स्टुएशन है इन चारो स्टुएशन की हम एक्स्टुएशन इस तरीके से करेंगे आपके साथ कि पेपर में यदि इन डिविजुली एक स्टुएशन भी आपसे पेपर में पूछ ले तो आपके पास इतना कंटेंट होगा कि आप उसको अच्छे से लिख पाएंगे प्लस यदि किसी भी तरह का कुश्शन आ जाए आपका सभी अटेंट होगा बैदर चाहे MCQ है चाहे डिटेल डिसकुशन है चाहे केस चड़ी बेस है तो उसके लिए हमें इसको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा तो पहले मैं आपको रिवाइज करवाती हूँ जो हमने कल के लेक्चर में किया था ताकि एक लिंकिंग बन जाए आने वाले टोपिक के साथ वह आपको बहुत अच्छे से समझ में आए तो इसलिए सबसे पहले दो मिनिट के अंदर रिवाइज करते हैं किस ने दिया था? Boston Consulting Group ने क्यों दिया था और कैसे आया BCG यानि Boston Consulting Group ने एक मोडल डिवלोप किया था ताकि आपके अलग-अलग डिफरन तरीके की जितने बिजनसीज है या फिर जितने आपके SBUña च्छे पिजनस युनिट्स थी इसको आप cow and dog metaphor के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इसके अंदर जो component हम use करते हैं उसके अंदर हम dogs and cows की बाते भी करते हैं कि इसको cow and dog का नाम ही क्यों दिया गया है क्योंकि हम यहां पर जब हम अलग-अलग business की बात करते हैं तो वहां पर resource allocation सबसे बड़ी problem है उसके लिए हमने cow and dog की metaphor को use किया था तो यह very important एक MCQ निकलता था जो हमने कल के lecture में detail में आपके साथ समझा था next topic आता है कि BCG आपका कहां-कहां use होता है आपका product analysis को हो strategic business unit को हो portfolio analysis को वहां पर आपका BCG matrix use होता है next important topic है कि BCG matrix को start करने से पहले समझने से पहले इसके दो factor को समझना इसके दो dimension को पढ़ना जरूरी है वो है आपका एक relative market share और दूसरा है आपका business growth rate relative market share हमेशा original को बताता है और business growth rate हमेशा vertical horizontal यह पड़ी हुई और vertical मतलब खड़ी रेखा एक बात तो यह clear हुई next है जो relative market share है आपका हमेशा क्या show करता है business की strength को यानि कि किसी company की या product की strength को बताता है इन्दा market की market में किसी company के product की कितनी strength है इसी तरीके से business growth rate business growth rate यह क्या बताता है आपका market में आपका product कितना attractive है market को आप कितना attract कर पा रहे हो ये बताता आपका business growth rate बहुत important है यदि आपने इन दोनों topic को समझ लिया तो definition तो आपको हर component की clear होगी ही साथ में आपके जितने में bullet point आगे करवाऊंगे आपको explanation के अंदर उनकी linking भी इन दो point के साथ रहेगी तो simple fashion ऐसे समझ लो relative market share that means strength business में आपके product की कितनी strength है market में आपके product की कितनी strength है और business growth rate को that means समझ लो कि market में आपका product कितना attract करता है customers को तो ये समझ के आप explanation को आगे बढ़ाएंगे इसके बाद हमने आपके साथ BCG growth share metrics में 4 category को पढ़ा था हलक के थोड़ी सी discussion की थी only definitions को हमने समझ लिया था कितनी category है चार कौन कौन सी है star cash cows या question mark और आपकी dots तो हमने ये समझ लिया था आपके साथ अब हम चलते हैं आपके साथ difference पे ताकि बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाए तो यहां पर difference के लिए मैं आपको सबसे परे लिखवाती हूं को चीज़े जिसे आपको बहुत अच्छे से clarity आएगी हमने जो लास्ट लेक्चर में आपके साथ किया था एक matrix किया था सबसे पहले matrix के लिए आपको पता होना चाहिए कि हमेशा यहां पर आपको सबसे पहले लिखना है यहां पर आपको सबसे पहले लिखना है relative market share क्या लिखेंगे आप relative market shares relative market share में यह point आपका हमेशा high के लाएगा और यह हमेशा आपका low के लाएगा इसी तरीके से vertical में आपको लिखना है that is business growth rate यह हमेशा high रहेगी और यह हमेशा आपकी low रहेगी यह हमेशा आपके लाएगा साथ last lecture में की थी अब इसके explanation मुझे आपको detail में देनी है यहाँ पर आप ऐसे समझेंगे सबसे पहले definition की बात लेते हैं यिदि definitions बोलो मैं स्टार की definition की बात करें तो स्टार की definition मांको कैसे याद रखना है सबसे पहले लिखेंगे star represent क्या लिखेंगे star represent the लगा के आपको ये दोनो word लिखने हैं, कैसे लिखेंगे चलिए, एक बाद discuss कर लेते हैं star में सबसे उपर देखो क्या है that is high, high के उपर क्या है that is relative market share तो कैसे लिखेंगे star represent the high relative market share and star के vertical में जाओ इसके सामने क्या है high high और उसके सामने क्या high के, that is business growth rate, short में नहीं लिखेंगे paper में आपको पुरा ही लिखेंगे आना है, exam में अभी के लिए short है ताकि आपको में जल्दी जल्दी करवा सबूँ next question है आपकी cash cows की, तो cash cows में कैसे लिखोगे बिल्कुल same, definition में cash cows represent the क्या है cash cow के ऊपर देखो, सबसे पहले horizontal में high relative market share and क्या है low business growth rate next है आपकी question mark की situation, question mark की situation में कैसे लिखेंगे question mark, represent the उपर देखें, that is low relative market share and high business growth rate last है आपका डोग की situation, तो डोग में definition कैसे बनाएंगे दुनों ही low है, तो low relative market share and low business growth rate तो यह आपकी हुई पहली discussion, that is definitions की चलिए, second point पे चलते हैं अब से जितने भी point आपके पास आएंगे उनकी linking हमेशा relative market share और business growth rate से ही रहेगी, तो यह नहीं समझने के लिए आपको इन ही topic को लेना होगा आपको जल्दी समझने हैगा, second topic that is earning, तो earning में कैसे लोगे आप, पहरे star की बात कर लेता है, star में क्या है, दोनों ही high है यानिकी relative market share भी high है और business growth rate भी high है business में share जो आपका product का है वो जादा है और growth की expectation भी बहुँ जादा है यानिकी आपका business आगे के time में बहुत growth करेगा तो earning क्या रहेगी हमेशा high और साथ में earning कैसी रहेगी statement बने, ठीक है, ये बात clear हो गई, हमेशा हरे point को link करेंगे इसी relative market share और business growth rate से, cash cows के आते हैं cash cows कहता क्या है, जैसे आप बोलते हैं कि आपकी ऐसी guy है, जो हमेशा आपको बिना किसी effort के, बिना किसी कोशिश के आपको पैसा देती है आपके बिजनस में ऐसी, कोई आपके पास gazette है, कोई ऐसा product है, जिससे आपके पैसे आते जा रहे हैं, बिजनस में income बढ़ती जा रही है effort कुछ भी नहीं है, investment कुछ भी नहीं है, तो ऐसी situation cash cows के लाती है, तो यहाँ पर हमने बोला था cash cows की situation में, कि आपका high relative market share है यादि कि बिजनस में आपका share बहुत जादा है, strength आपकी product की बनी हुई है, और growth rate लेकिन कम है, growth का अंतलब है, आपके product अब आगे कभी भी और growth में नहीं जा सकता है, लेकिन market में share जादा होने से, आपके product की income तो भी बनी रही है, तो यानि कि आपके पास earning क्या रहेगी, हाई, और साथ में वो stable भी रहेगी, कि कुछ time तक आपके पास वो income मिलती रहे, ठीक, अब चलते है question mark पे, नाम में question mark है, कि हमें यह नहीं पता है कि हमारे business में growth होगी या नहीं होगी, question mark का मतलब क्या है, यदि situation देखे तो आप कहते हैं कि low आपके relative market share है और high business growth rate है, share नहीं है, आपके business का, आपके business के product का market में share बिल्कुल नहीं है, कम है, और आपकी expectation देखो, question mark हमेशा दो situation में जाता है, आप arrow देखना जहां मैं बना रही हूँ, या तो वो star की तरफ जाएगा, या वो dog की तरफ जाएगा, क्यूँ, देखो, यदि business में आने वाले समय में, यदि growth rate जादा होगी, यहां से सुनो बहुत important concept बता रही हूँ, question mark की situation से, यदि business में growth rate आकी high है, तो for sure है कि वो star की तरफ जाएगा, लेकिन ग्रोथ रेट आपकी, business की growth rate low हो गई, तो वो star में नहीं जा सकता, उसको ultimately किस में जाना पड़ेगा, उसको dog, dog for situation है, यानि कि loss की situation है, हमेशा ये, दुनों ही हमेशा low रहेंगे, तो इस बात समझी, तो इसमें कहेंगे कि आपकी जो earning है, वो low रहेगी, earning क्या रहेगी, low रहेगी, क्योंकि यहां market share आपका जादा नहीं है, तो इसी कारण से आपकी जो earning capacity हमेशा प्रम रहेगी, और income जो आएगी, वो stable भी नहीं है, यानि कि unstable है, और यहां dog में तो हमें पता ही है कि income आने से रही, जो आजाएगा, उसको चुक्चाब करके ले लेंगे, जितना भी आ सकता होगा, तो नहीं आएगा, तो कोई बात नहीं, है न, तो यह point था आपका that is second earning, इसी से link का एक point आता है that is cash flows, दुबारा से उसी point पे चलेंगे, cash flows में क्या बोलेंगे, कितना पैसा आ रहा है, यहां पर cash flow कैसा रहेगा, अच्छा रहेगा, यानि कि हम यहां पर एक technical word बोलेंगे, या आप simple ले लो, that is neutral, आपको यहीं लिखना है कि practice manual की जो discussion है, उसके अंदरी बढ़ाती बढ़ाती है, इसलिए stable भी हमेशा रहेगा, जब तक मिल रहा है, जब तक गाए दूर दे सकती है, जब तक ले लो, इसका हो तो जब तक प्रोड़क्स चल रहा है, जब तक उसके पैसे जितना आ सकता, ग्रैब कर लो, उससे ले जो, यहाँ पर क्या है, market share है नहीं अभी, तो cash flow आपको बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा, इसका मतलब क्या है, जितना पैसा आपका आएगा नहीं, लेकिन उससे ज़्यादा पैसा तो आपका निकल जाएगा, that means cash flow क्या है negative, यहाँ खर्चा यहाँ पर क्या रहेगा, negative, ठीक है, यह तीन पॉइंट आपने समझ लिए, अब next point करवाते हूं आपको यहाँ पर मैं strategy, fourth point है, इस type की star की situation के अंदर कौन सी strategy हम adopt करते हैं, तो strategy यहाँ पर adopt होगी हमेशा growth की, क्या तक क्यों, क्योंकि मैं कहीं रही हूँ कि यहाँ पर high growth है, high business growth है, तो active business में growth करेगा ही करेगा, growth का दूसरा नाम क्या expansion strategy, क्या हम detail में पढ़ेंगे कहीं, yes, बिल्बुल पढ़ेंगे, आने वाले chapters में हमें इसी की discussion बहुँ जादा करनी है, तो वहाँ पर हम expansion यह growth की strategy को detail में पढ़ेंगे, यदि मैं अभी आपको थोड़ा सार्का और diversification के अंदर भी बहुत सार एक्जामपल आपके, तो यह सब point है, यहां पर हम पढ़ेंगे, अचा, यहां कौन सी strategy है, पहली बार सुनोगे, यहां पर strategy एक ही बार नाम लेना है, that is milk strategy, अलाकि कोई अलग से strategy नहीं है, बस milk strategy का meaning यही है, जब तक वो गाए दूर दे रही ह जब तक कोई काव milk दे रही, जब तक उसको use करते रहो, अपना पैसा कमाते रहो, बस यही strategy है, यहां पर इसलिए इसको बहते है milk strategy, और एक MCQ भी इसकर बन जाता है, कि कौन सा ऐसा situation है BCG matrix में, जहां पर milk strategy adopt होती है, तो आप बोलेंगे that is cash cow, यह फिरूलता आ सकता है, in a cash cow which strategy is adopted, तो आपको क्या लिखना है milk strategy, किसी तरीके से भी आए, आप याद करके जाएंगे, तो आपका MCQ किसी प्री पैटन में बनेगा, तो आप कर पाएंगे, next up question mark में कैसी strategy adopt करेंगे, अब यहां पर discussion आपको करने पड़ेगी, जो मैंने अभी आपको संजाया, cash cowes में क्या है आपकी milk strategy, यह बात लिख होगी, अब question mark पे आओ, question mark में न दो चीजे है, जो मैंने आपको अभी arrow बताये थे, पहला arrow star के तरफ, दूसरा arrow था दो के तरफ, अब इसी तरीके से strategy adopt होगी, यदि आपको ऐसा लगता है, ऐसा लगता है, कि long run के अंदर आपकी जो business growth rate है, वो आपकी high होगी, तो आप कहां जाओगे, star पे जाओगे, no doubt, बिल्कुल आपको star पे जाना पड़ेगा, है न, और यदि आपकी business growth rate, आपकी low रहेगी, तो low रहेगी, तो ऐसी situation के अंदर, आपको business में, जो strategy adopt करनी पड़ेगी, वो dog की strategy के according आपको adopt करना पड़ेगा, तो high अपने समझा, growth की strategy adopt करनी पड़ेगी, यदि dog की situation आदे है, क्यों क्योंकि business growth rate आपकी low है, तो ऐसे case के अंदर, आपको diverse, यानि की business को बेचने की, या liquidation की strategy आपको adopt करनी पड़ेगी, तो dog के अंदर, तो automatically clear होगे, कुँए strategy adopt करेंगे, that is diverse, या फिर आपकी liquidation की strategy यहाँ पर या इसामपल लेते हैं, सबसे अच्छा example इसका Samsung, अब आज की time में market में, देखो Samsung का क्या है, market share बेच्छा बहुत बढ़ रहा है, और उसी growth भी बहुँ जादा, यूज वह नही नही models को लेके आती है, यदि मैं cash cows की बात करू हूं, तो Apple का iPod सबसे अच्छा example है, cash cows क्यों क क्योंकि एक बार बनाया, कोई उसके अंदर आपको लेटर्स टेक्नोलोजी यूजनी करनी होती, जो एक्पल कंपनी उसे जितना पैसा मिल रहा है, जब वो प्रोडक्ट बिक रहा है, तो उनको बीना एफट के वो पैसे मिल रहे हैं, बीना इन्वेस्टमेंट के पैसे मिल रह हैं, यदि उनका प्रोडक्ट बढ़ता है, जब अच्छी हो गई, तो वो एक्सपैंशन में चले जाएंगे, और यदि उनकी रोफ रेत नहीं ही तो उनको बिजनस बंद करना पड़ेगा, लेकिन आज की स्वेशन में बात करूँ तो वो ग्रोफ रेत पे ही चल रहे हैं, क किस पा आप रोफ की स्वेशन का, तो ये था फिरच पाइंट, एक बेशक्त on को कर सकते हैं, हां, बिल्कुल कर सकते ही, चरुब शीज भाद करते हूं, तो कि कितनी चाहिए यहां पर आपको हर्ष हाई इंवेस्ट मेंट के लोद में चाहिए, यहां पर आपको हाई इंवे और दो के अंदर भी इंवेस्टमेंट आपको नहीं चाहिए क्योंकि फूचर ही नहीं है यहां पर और इस प्रोडक्ट का फूचर ही नहीं है तो यह से पॉइंट आपके 6 और पॉइंट करेंगे हम एक पॉइंट और बन तकता है बैपीज सेवन फॉइंट एक है स्टैटेज अब इस स्टैटेजिक उप्शन मेरा एक पैक्टिस मैनूल के अंदर कोस्टन अलग से है जो आपको ओल्स लेबर सुन न्यूस लेबर दोनों स्टूजन्स को करके जाना है तो न्यूस टूजन्ट वाली यह ना समझें कि पैक्टिस मैनूल है तो हम क्यों करें आपके तो कोशिश करें सबको कवर करके जाएंगे तो पैपर में आपको पास लोना पाफी असान हो जाएगा तो यहां पर मेरा पॉइंटर स्ट्रेजिक उप्शन में बाद में करोंगे आपको हरे चारो के अंदर त्यूं कि यह प्रेक्रीश मैनूल के अंदर कोश्चन है यदि अभी discussion में आपके साथ यही करूंगी तो यहाँ time लगेगा और फिर बाद में फिर मुझे explain करना है question तो फिर वहाँ दुबारा से consume होगा तो time को बचाने के लिए मैं time पड़ अभी explain नहीं कर दिना आपके साथ यहाँ पर हाई और stable cash flows में देखो यहाँ पर हाई और stable लेकिन question में पैसा नहीं आ सकता यहाँ पर के अंदर भी earning क्या है low पहला point ले हो गया आपका next point है cash flows का यहाँ पर देखो difference में दिखा रही हो आपको सबस्परे definition ली जो हमने कल का पाठ्था earning हम ले चुके है next point करें cash flows Cash flows को देखो आप यहाँ पर cash flow क्या है neutral star के अंदर neutral cash flows के अंदर high है stable है ब्लकुल वही है same यही हम question mark की बात करें तो cash flow आपका negative है और दोग के अंदर भी cash flow आपके क्या है negative next point आता कि strategy कोई से अडूट करेंगे expansion की strategy यहाँ पर strategy milk की strategy किसी तरीके से यहाँ पर दोग है जदी business growth करता है तो star और business growth नहीं करता है तो दोग और arrow दी देखंगे तो आपका जहां से देखिए कि question mark से arrow किसना जा रहा है question mark से arrow किसा जा रहा है star की तरफ या पर कहां जा रहा है डोग की तरफ दोनों situation यए business growth rate high हो गई तो हम star पे चले जाएगग यह सारे पॉइंट हमने आपर लिए क्या यह मैट्रिक्स से पेपर में लिखनी है हमें जब पेपर में आ जाए कि अधनी चैश्ट लो या स्ट्राटिजी के अकोडिंग आप बेसी जी मैट्रिक्स को बनाए तभी आपको यह वाले पॉइंट इसी जरीके से प्रेजन करने जै स्टार काप को साइड में दिख भी रहे और यहां से भी मैज़र करते हैं सार रिप्रेजेंट बी सार रिप्रेजंट अब इस चैएगी हूंज इस फ्रफूरा डिटेल में लिया है स्टार के अंदर जो भी बिजनस होंगी वह हमेशा तेजी से बढ़ें ग्रोइंग रैपि बलकि मैंने आप यहां पर extra भी पॉइंट लिये हैं आपके साथ, उसका रीजन यह है कि आपकी discussion चाहे किसी तरीके से आजाए, चाहे MCQ आजाए, चाहे आपका case laws आजाए, चाहे आपकी discussion आजाए, चाहे even star को सिरफ कोशन कह दे कि आप explain करो, only star situation को explain करे, तब हमारे पस content नितर आपके समझ नहीं आया, मैं बगाती हो आपको, किसी question में star की investment की बात थी, तो किसी दूसरे question में star की strategy की बात थी, तो तीसरे question में example था, fourth question में कहीं पर, आपका strategic options था, तब चाहर कोशन करने की बजाए, अलग-अलग, मैंने कहा किया, आपके वहन चाहरो कोशनों में, जो star क जितने point थे, उन सबको मैंने एक पहरे में लेकर, आपके bullet point से बनाया, and then फिर मैंने difference हम करते चले गए, जिससे आपके सारे point अच्छे से clear होगे, और आपके एक बार में ही, सारे practice manual की questions भी cover होगे, इसी तेकिस study material में, page number 4 पे star की, जैसे मान के चलो investment की बात कर रहा है, तो page number 6 पे, फिर से star की opportunity की बात कर रहा है, तो इसे तो confusion बढ़ जाती ना, आपकी बार-बार हम star को एक point बोलके math 2 minute के बार, फिर star की बार बोलती है, अभी इकठा गर गर गया है, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो यह हमने किया है, इस पामे इसलिए आपको हो जाते हैं, इस्टैबलिश हो जाते हैं, उस time पे हमेशे situation रहती है, लेकिन ज्यादा time तक यह situation नहीं रहती है, यह बात याद रखेंगे, cash cows की situation है, business के, आपके long run में एक limit तक ही रहेगी, milk की strategy एक limit तक रहेगी, यह तो यहाँ कि, काव को आपने खीज लिया है, आज दू देती रहेगी, एक limit है, उसकी milk को देने की, दूसी तरीके से, यह same concept है, आपका business में cash cows का, एक limit तक यह point आपका बनता है, क्याता है, उसके बाद क्या होगा, cash cow की जो conversion है, वो किस में चले जाएगी, डोग में, आप यहाँ देखो, arrow देखो, फटा फट से, cash cows के arrow देखो, cash cows जब situation आते हैं, तो कहां चला जाता है, फिर, डोग में, long run में cash cows अपनी situation से, यह दि उसको change करना है, तो हमेशे किस पे जाएगा, डोग पे जाएगा, यह दोनों arrow clear हो गए, कोश्नमाक की भी clear हो गया, cash cows भी clear हो गया, अब star की और बात कर लेते हैं, यह दी star, अभी यह जाते हैं, यह दोग में, यह दो हमने discussion कर ली, कहां है, कहां है, discussion एक पर समझा दो, बिल्कुल दूर नहीं है, यहाँ देखो, अभी next year, in the long run, star become cash cow, star क्या बन जाएगा, cash cow बन जाएगा, तब rate of growth rate slow हो जाई, जब business growth rate slow हो गई, यानि कि down हो गई, तो star situation किसमें चला जाएग आपका दोग के अंदर, strategy option अभी हमें करना नहीं है, और investment कैसी चीज़ में, less investment, जो हमने difference के अंदर कर लिया, आपके साथ, next चलते है, question mark ती situation पे, जो meaning हम कर लिये थे, आपके साथ, high business growth rate है, लेकिन low relative market share है, MCQ के लिए very very important question, बहुत बार आज आएगा, आपको sample paper में भी a question द सकता है, SBU को heavy investment चाहिए, यहाँ पर यहाँ हमने बात ले लिया, आपके साथ, अच्छा, इसमें generate cash ज्यादा होता है, ज्यताब बहुत कम होता है, क्योंकि low potential है generate cash करने की, यहाँ पर, point player हो गया, next है, यही बात कि हम कहते हैं कि, आभी मेरे पास question mark की situation है, question mark से हम कहां जाएं तो यहाँ पर देखो, जब when the business growth rate is high in the long run, तो question mark position किसमे करनोट हो जाएं है, star में, यह बात करेड हो गई, यदि star आया, तो उसके बाद, जब business growth rate low हो जाएगी, तो star किसमे करनोट हो जाएगा cash cows में, and then फिर, जब आपकी decrease हो गई business growth rate, तो start position जो है, या star position हो किसमे करनोट हो जब आपका market share, जैसे market share, पूरे के पूरे business का कम होने लगेगा, तो cash cow की situation में जाता है, dog की situation में जाता है, यह समझी में आ गया, तो question mark में, लेकिन, जब आपका low market share है, और business growth rate भी आपकी low हो गई, तो ऐसे case के अंदर, आप direct किसमें चले जाओगे, dog में चले जाओगे, तो दोग में कोई future तो ही नी, don't have much future in the position, आपको हमेशा इस position को minimize करने की हर एक business कोशिच करता है, कैसे करेगा, या तो business को बेच के, या फिजनस को बन करके नी, तो divestment, divestment या फिर liquidation, example है Windows player, जो हम ले चुके है, study option हम बाद मेलेंगे, practice manual के question के साथ, और यहाँ पर हमारी discussion complete हो है कि हमने study manual के अंदर या practice manual के अंदर जितनी discussion इन चारो पॉइंटों की थी, कार category की थी हमने सब ले ली और matrix भी हमने छोटी और बड़ी दोने की दोना अच्छे से समझ ली, अब हमारे पास सिरफ extra questions रहते हैं, जो हम आने वाले lecture में आपके ताथ अच्छे से discuss करेंगे